टीवी news Channels पर इन दिनों खबरों की जगह जंग शुरू हो जाती है। जंग राजनीतिक हो या फिर रूस यूक्रेन के बीच चल रहे सैन्य संघर्ष की, उसकी हेडिंग कई बार आक्रामक और डराने वाली होती है। यूक्रेन में एटमी हड़कंप, यूक्रेन में पुतिन का परमाणु प्लान तैयार, तो कहीं देश के सांप्रदायिक नारों को ही शीर्षक बना दिया जाता है, जिसे लेकर सरकार ने आपत्ति जताई है। केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्रालय ने तो बाकायदा उन हेडिंग की लिस्ट ही जारी कर दी है। इसके साथ ही सरकार ने सख्त दिशा निर्देश भी दिए हैं। देश के TV Channels पर आजकल सिर्फ दो मुद्दों पर चर्चा होती है, यूक्रेन रूस के सैन्य संघर्ष की या फिर देश में बढ़ते सांप्रदायिक तनाव की। बाकी की खबरें टीवी चैनलों की दुनिया से गायब कर दी गई हैं। चैनलों पर झूठे तथ्य परोसे जाते हैं, उन पर लंबी लंबी डिबेट कराई जाती है और उससे भी खतरनाक टैगलाइन चलाई जाती है। TV Channels पर खबरें कम और उछल कूद ज्यादा दिखाई देती है, जिसे लेकर अब सरकार ने भी अपना रुख कड़ा कर लिया है। खासतौर पर रूस यूक्रेन संघर्ष, नॉर्थ वेस्ट दिल्ली की घटनाओं पर जिस तरह की रिपोर्टिंग और डिबेट कुछ news चैनलों पर दिखाई गई, उस पर सरकार ने ऐतराज जताया है। सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने हेडिंग की लिस्ट सामने रखते हुए कई टीवी चैनलों की कवरेज पर सवाल उठाए हैं। सरकार ने टीवी रिपोर्ट को भ्रमित करने वाला बताया है। रिपोर्टिंग की भाषा को सामाजिक रूप से अस्वीकार्य कहा है। इसे प्रोग्राम कोड का उल्लंघन माना है। सरकार ने टीवी चैनल से साफ कहा है कि कोई भी ऐसा कार्यक्रम प्रसारित नहीं होना चाहिए जिसमें मित्र देशों की आलोचना की गई हो। दरअसल इन टीवी Channels पर रूस की आलोचना का दौर चल रहा है। कुछ TV Channels खुलकर रूस की बुराई कर रहे हैं, जबकि भारत सरकार रूस की आलोचना को तैयार नहीं है। सरकार ने कहा कि रूस यूक्रेन मामले की रिपोर्टिंग में झूठे दावे किए गए हैं, अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियों का गलत हवाला दिया गया, हेडलाइंस ऐसी लगाई गई जिसका news से कोई लेना देना नहीं था। पत्रकार और एंकर मनगढ़ंत कहानियां सुना रहे हैं। दिल्ली के जहांगीरपुरी की घटना की कवरेज पर भी सरकार ने सवाल उठाए हैं। कई ऐसे वीडियो दिखाए गए जिससे सांप्रदायिक सौहार्द बिगड़ा। बिना पुष्टि के सीसीटीवी फुटेज दिखाई गई। एक समुदाय की फुटेज के आधार पर सांप्रदायिक तनाव को बढ़ाने वाला बताया गया। मंत्रालय ने कई हेडिंग्स को सामने रखा जो टीवी चैनल पर चलाई गई। दिल्ली यूक्रेन मामले पर जिन हेडिंग्स पर आपत्ति जताई गई उनमें से कुछ भड़काने वाली हैं। TV Channels की हेडिंग्स जिन पर सरकार को आपत्ति है। दिल्ली में अमन के दुश्मन कौन, बड़ी साजिश करौली खरगोन वाया दिल्ली, अली वर्सेस बली कहां कहां खलबली, अली बजरंग बली पर खलबली, परमाणु पुतिन से परेशान जेलेंस्की, यूक्रेन से पुतिन का परमाणु प्लान तैयार, ये रात कयामत वाली है। इसके साथ कई और हेडिंग्स पर सरकार ने आपत्ति जताई है। सरकार ने अपना रुख साफ कर दिया है। अब देखना यह है कि टीआरपी के खेल में खबरों से खिलवाड़ करने वाले चैनल क्या इन आपत्तियों के बाद संभलेंगे या खबरों का व्यापार इसी तरह जारी रहेगा। db live ki report.